हेलो फ्रेंट्स वेल्कम तो माई चैनल एजुकेशन तिंग्स डेली आज करेंट एफेर का सेवंथ पार्ट है शुरू करने से पहले जो लोगों हमाई चैनल पर नहीं है वो लोगों चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस बेल आइकन को भी दबा दें जिससे आपको साइड सबसे पहले मिल जाएं और आप मेरे प्रेलिस्ट हो जा सकते हैं जहां पर आपको डिफरेंट टॉपिक्स पे अलग अलग वीडियो मिल जाएंगे चलिए सुरू करते हैं कुश्यंस से किस राज सरकार ने वर्स 2020 को सुश्याशन संकल्प वर्स के रूप में मनाने का निडने लिया है उप्शन है पंजाब, गुजरात, हरियाणा या फिर नई दिल्ली देखे वर्ष 2020 में सुसासन संकल्प वर्ष के रूप मनाने का निंड़ लिया है हर्याणा ने देखे इसका सही अंसर है हर्याणा देखे राज इस तरह सुसासन दिवस समारों में प्रदेश के सीयम मनुहर लाल ने राज के कर्मियों को प्रोसाहित करने नागरिकों को डेटल सुधा देने वर्ष 2020 को सुसासन संकल्प वर्ष के रूप में मनाने की घोशना की है ताकि कर्मी सुधार की आवशक्ता के अनुसार अपने सुजहाओं दे सकें तथा इन सुजहाओं को प्राप्त करने के लिए जल्द ही वेबसाइट भी सुरू की जाएगी लगला कोशन है सन्युक्त राष्ट द्वारा हाल ही में किसे इस दसक में विष्व की सबसे प्रशिद किशोरी बताया गया है ऑप्शन है मलाला यूसुप जै, मारले डियाज, क्रिश्टीना मार्टिन या ग्रेटा थनबर्ग देखिये हाल ही में सन्युक्त राष्ट द्वारा इस दसक की इस दसक में विश्व की सबसे प्रशित किश्वरी बताया गया है मलाला यूसुप जाई को देखे सन्युक्त राष्ट द्वारा हाल ही में डिकेड इन रिव्यू रिपोर्ट में पाकिस्तानी सिक्षा कार्यकरता और नोबल पुरुसकार विए था मलाला युसुब जाई को मौजूदा दशक की विश्व की सबसे प्रशिद्य किशोरी बताये गया है मलाला युसुब जाई को वर्श दोहर चौदा में नोबल पुरुसकार मिला गया था शांती के शेत्र में अगला कोशन है खादी ग्रामोद्योग आयोग ने किस स्थान पर सौ किसानों को एक हजार भी बॉक्स वित्रित किये गये हैं ओप्शन है चंडीगर्ड अगर्तला कोलकाता या फिर लुटियाना खादी ग्रामोद्योग आयोग ने अगर्तला में अगर्तला में सौ किसानों को एक हजार भी बॉक्स वित्रित किये गये हैं यह कब हुआ है यह हुआ है महात्मा गांधी की एक सौ पचासवी जैनती के अउसर पर खादी ग्रामोद्योग आयोग ने अगर्तला में गरीब तबकों को सहायता प्रदान करने के उद्देश से सौ किसानों को सौ भी बॉक्स वित्रित किये हैं चलिए अगला कोशन है कुर्च से सन्यास लेने की गोश्रा की हैं ऑप्चन है दक्षी डाफिरका इस्ट्रिया ऐर लैंड या फिर इंगलैंड हि वर्न ओर फिलेंडर दक्षी डफिरब टिंग पर ख नियूंहोंने हाल ली में अंदतराष्टरे क्रिकेट आर्वक्षाण की है वर्नर फिंडर ने अपने टेस्ट करियर में 60 मैच में 60 मैच में कुल 216 विकेट लिये हैं 216 विकेट 216 विकेट लिये हैं और वंडे में इन्होंने 30 मैच और 41 विकेट लिये हैं चलिए अगला कोशन है हनुक्का फेस्टिवल किस देश में मनाया जाने वाला रोशनी का त्योहार है ओप्शन है फ्रांस, अमेरिका, सौधी अरब या फिर इसराइल देखिए हनुक्का फेस्टिवल इसराइल में मनाया जाने वाला रोशनी का त्योहार है इसराइल में मौझूद यहुदी समुधाय के आठ दिन तक चलने वाले हनुक्का फेस्टिवल की हाल में शुरुआत हुई है या त्योहार बुराई पर अच्छाई की जीत और रोशनी के प्रतीक के तौर पर मनाया जाता है या आठ दिनों तक चलता है चलिए अगले कोशन में बढ़ते हैं निमलेखित में से किस इस्थान पर भारत की पहली ट्रांसजेंडर यूनिवर्सिटी सापित की जा रही है आप्शन है कोशी नगर उत्रप्रदेश, पटियाला पंजब, सिर्सा, हरियाणा या फिर ग्वाळियर, मद्ब्रदेश Transgender University इस्तापित की जा रही है और यहां देश की पहली University होगी जो Transgender University होगी और यहां कुशी नगर उत्तरप्रेश में स्तापित की जा रही है यहां अपनी तरह की पहली University होगी जहां Third Gender के लोग सिछचा ग्रहण कर सकेंगे चलिए अगला कुशन है हाल ही में किस मुबाईल सेवा प्रदाता ने भारत में WiFi Calling की सुविधा प्रारम की है WiFi Calling की सुविधा option है Beational Airtail Idea या फिर जीओ लेकि Airtail ने भारत में WiFi Calling की सुविधा प्रारम की है यह सुविधा इस दिशा में क्रांतिकारी कदम आना जा रहा है और इस सुविधा गलाव उठाने के लिए किसी केरियर नेटवर्क की आउसकता नहीं होगी अर्थाद इसके लिए टॉक टाइम या फिर बैलेंस की आउसकता नहीं होगी इसके माध्यम से बीना इंटरनेट कनेक्शन के ही व्यक्ति कॉल प्राप्त कर सकेगा तथा उसे किसी अन एप की आउसकता नहीं होगी वाइफाई कॉलिंग के सुविधा एयर टेल ने प्रारम की है हाल ही में किस राज्य में दक्षिड भारत का सबसे पुराना शिर्यालेक पाया गया है ओप्षियन है गुजरात आंद्रप्रदेश मद्रप्रदेश या फिर के राल ने कि हाल ही में किस राज्य में तो यहां आंद्रप्रदेश में आंद्रप्रदेश जो दक्षिड भारत का सबसे पुराना शिरालेक पाया गया यहां पे आंध्र प्रदेश में यह भारत का अब तक का सबसे पुराना संस्क्रित शिरालेक है यह संस्क्रित शिरालेक आंध्र प्रदेश के गुंटूर जीले के चेब रोलू गाउं में खोजा गया है नेक्स्ट कुश्चन है निमलेखित में से किस सरकारी योजना के तहत सरकार दोरा मार्च 2020 तक भारत के सभी गामों को वाई-फाई से जोड़ने का लक्ष निधारित किया दिया है बारत नेट योजना, नेट इस्पीड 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 इ भारत ने टियोजना के माध्यम से 2.5 लाक ग्राम बन चायतों को या सुझा देगी इसके तहत ऑप्टिकल फाइबर के माध्यम से ब्रॉट्बिंड करेक्शन को रूट किया जाएगा और जहां पर ऑप्टिकल फाइबर की माध्यम से किया जाएगा और जहां पर आप्टिकल फाइबर नहीं हो पाएगा वहाँ पर वायरलेस सेटलाइट नेटवर्क का उप्योग किया जाएगा केंडर सरकार द्वारा जारी गुट्स गवर्नेंस फूचकांग में किस राज को पहला इस्थान मिला है गुट्ट सूचकांग में किस राज को पहला इस्थान मिला सुचकांक में राजवक केंदर शाशित प्रदेशों को तीन समुहं बाटा गया है बड़े राज उत्तरपूर्व तथा पहाड़ी राज तथा केंदर शाशित प्रदेश बड़े राजवक श्रेडी में हैं तमिलनाडू को प्रथम इस्थान प्राम्थुआ है नेक्ट कोशन है भारत के दिग्गाई टेनिस खिलाड़ी लिएंडर पेस ने किस वर्स रिटायर होने की घोशना की है अप्शन है 2020, 2022, 2019 या फिद 2021 भारत के दिग्गाई टेनिस खिलाड़ लिएंडर पेस ने किस वर्स रिटायर्मेंट लेने की घोशना की है 2019 में ये ले चुके हैं या 46 वर्स के हो गया है तथा इन्होंने अपने करियर में बहुत से उपलोदियां हासिल की है उन्होंने एकल के साथ साथ यूगल इस पर्दा में भी कई ग्रेंट स्लैम जीता है और इसमें बताया है कि 2020 2020 उन्हें करियर का आखरी साल होगा कि माफ कीज़ेगा इसका सही अंसर है 2020 इसका सही अंसर है 2020 में रिटायर होने के घोशना की है 2020 कोशन है तिलंगाना सरकार द्वारा हाल ही में रोड ट्रांस्पोर्ट कॉपरेशन कर्मचारियों की सेवा निवृत्ति आयू अंठावन वर्स से बढ़ा कर कितने कर दी गई है ऑप्शन है साथ वर्स बासट वर्स तिरसट वर्स या फिर एकसट वर्स देखिए तिलंगाना सरकार द्वारा हाल ही में रोड ट्रांस्पोर्ट कॉपरेशन कर्मचारियों की सेवा निवृत्ति 58 वर्स से बढ़ा कर 60 वर्स कर दी गई है केंदर सरकार द्वारा हाल ही में रोटांग सूरंग का नाम बदलकर क्या रखा गया है रोटांग सूरंग का नाम ऑप्शन है हिंदू सूरंग हिं सूरंग अटल सूरंग या फिर पटेज सूरंग इसका नाम रखा गया है अटल सुरंग यह अटल बिहारी वाश्पेई जी के नाम पर रखा गया है यह उनकी 95 जैनती के अउसर पर उनके सम्मान में यह गोशना की गई है कि रोहतांग दर्रे के नीचे बनी लेह और मनाली को जोड़ने वाली सामरिक सुरंग का नाम अब अटल सुरंग होगा सुरंग से लाखॉल और इस्पीती घाटी के सुदूर के छेत्रों में संपर्क सोम हो जाएगा और इससे मनाली एवं लेह की दूरी 46 किलो मीटर कम हो जाएगी रोहतांग सुरंग का नाम बदल कर अब अटल सुरंग रख दिया गया है लगला कोशन है मनु भाकर ने हाल ही में राष्ट्री निशाने बाजी चैंपेंशिप में महिला 10 मीटर एयर पिस्टल के सीनियर और जूनियर वर्ग में कौन सा पदक जीते हैं आप्शन है सुरंड पदक, कांस पदक, रज़त पदक या फिर इन में से कोई ने देकि मनु भाकर ने हाल ही में राष्ट्री निशाने बाजी चैंपेंशिप में महिला 10 मीटर एयर पिस्टल के सीनियर और जूनियर वर्ग में सुरंड पदक इन्होंने जीता है यह जीती है सुरंड पदक इन्होंने सीनियर वर्ग के फाइनल में 241 अंकों के साथ यह खिताब जीता है चली एकला पुश्चन है भारत वर्ष में प्रती वर्ष सु शाशन दिवर्ष किस दिन मनाया जाता है ऑप्शन है 15 दिसंबर 10 दिसंबर 25 दिसंबर या फिर 26 दिसंबर प्रष प्रधान मंतरी अटल विहारी वाश्पेई के जन्य दिवर्ष के रूप में मनाया जाता है भारत रतन अटल विहारी वाश्पेई का जन्य 25 दिसंबर को हुआ था ओई इस दिवर्ष को पहली वर मनाया गया था 2014 में कि फास्ट टाइम इसे मनाया गया था है तो आज की वीडियो समप्त करते हैं जब मैं इसके नेक्स्ट पार्ट को इसी में आगे कंटीनियू करूंगा थैंक्स पर वाचिंग माई वीडियो